नमस्कार, आपका स्वागत है। मैं डॉक्टर Dinesh Sharma, Prakash Nethralaya एवं पंचकर्म केंद्र से। आज का विषय आयुर्वेद पे नहीं है। आज हमारे साथ हैं निमहंस बेंगलुरु के research officer doctor Vinod Kumar. Doctor Vinod Kumar Ayurveda और योग के विशेषज्ञ रहे हैं और क्लिनिकल yoga, जिसको हम yoga therapy के नाम से भी जानते हैं, उसको डिजीज के लिए ट्रीटमेंट के लिए उन्होंने बहुत ही खूबसूरत तरीके से इंप्लीमेंट किया है। मैं डॉक्टर विनोद कुमार का स्वागत करता हूं और आज हम उनसे कुछ स्पष्ट सवाल करेंगे yoga therapy के बारे में कि क्या ये साइंटिफिक मेथड है, किस तरह से yoga therapy को पेशेंट के डिजीज के ट्रीटमेंट के लिए इंप्लीमेंट किया जा सकता है। yoga का शाब्दिक अर्थ है जोड़ना। yoga आज की डेट में पूरे वर्ल्ड को भारत की तरफ से एक बहुत खूबसूरत तोहफा है। तो डॉक्टर विनोद कुमार, मैं आपका स्वागत करता हूं। मैं आपसे कुछ सवालों के बारे में आज जानना चाहूंगा। मेरा सबसे पहला सवाल आपसे यह है कि yoga और yoga therapy में बेसिकली अंतर क्या है?
धन्यवाद दिनेश जी। देखिए, ये जो शब्द yoga है ये हमारे पुराने जो ग्रंथ हैं उनसे हमने लिया है, और जब ये पूरा कॉन्सेप्ट yoga का शुरू हुआ तो थेरेपी का या क्लिनिकल yoga का कहीं कोई कनेक्शन नहीं था। yoga का जो मेन एम था, जो मेन उद्देश्य था, वो हमारा उद्देश्य केवल एक आध्यात्मिक ग्रोथ के पॉइंट ऑफ व्यू से था। लेकिन over a period of time जब हमने yoga में योगाभ्यास किया या yoga में जो रिसर्च वर्क शुरू हुआ, वहाँ हमें इसके काफ़ी थेरेपेटिक बेनिफिट्स, जो कि पेशेंट पॉपुलेशन के लिए जो बेनिफिट्स हो सकते हैं, वो हमने ऑब्जर्व किए और उसके बाद से ये कॉन्सेप्ट yoga therapy के आया, थेरेपी का कॉन्सेप्ट आया। आज के समय में हम समझते हैं कि लाइफस्टाइल डिसऑर्डर्स हैं और या फिर साइकोसोमेटिक डिसऑर्डर्स हैं, ये ये बीमारियां ऐसी हैं जिसके लिए हमें कुछ मूलभूत रूप से लाइफस्टाइल में चेंज करना या डे टू डे लाइफ में जो हमारा स्ट्रेस है उससे कैसे डील करना है, वो बहुत इम्पोर्टेंट हो गया है। और जो लाइफस्टाइल में चेंज है उसके लिए हमें किसी दूसरे ट्रीटमेंट पद्धति की बजाय yoga therapy से ज़्यादा बेनिफिट हो सकता है, क्योंकि हम yoga का जो एक अप्रोच है उसको पूरा लाइफस्टाइल का अप्रोच मान सकते हैं। तो yoga में हम केवल आसना या प्राणायाम या केवल मेडिटेशन की बात नहीं करते। yoga में पूरा एक दिनचर्या या पूरा लाइफस्टाइल ही चेंज होने जैसा सिचुएशन आता है।
जी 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 बिल्कुल आपने सही कहा। मेरा एक आपसे बिल्कुल स्पष्ट और सीधा सवाल है कि बहुत सारी ऐसी थेरेपीज, बहुत सारी ऐसी पद्धतियां हैं, बहुत सारे लोग उन पद्धतियों को प्रैक्टिस करते हैं और क्लेम करते हैं ह्यूमन हेल्थ बेनिफिट्स के लिए। मैं yoga के संदर्भ में जानना चाहूंगा, स्पेसिफिकली yoga therapy के संदर्भ में, क्या इसके पीछे कोई वैज्ञानिक आधार है? क्या ये मेथड और ये yoga therapy साइंटिफिक है?
हाँ, बिल्कुल बिल्कुल सही सवाल पूछा है आपने। ज़्यादातर आपका भी एक्सपीरियंस रहा होगा कि ज़्यादातर बीमारियां जिनके लिए इलाज संभव नहीं है उनके लिए क्लेम करने वाले लोग बहुत हैं। बहुत सी थेरेपीज पॉपुलर हैं जिनका कोई वैज्ञानिक आधार नहीं होता है कई बार। लेकिन जैसा मैं बता रहा था कि हमें over a period of time, आप yoga का अगर हिस्ट्री को समझने की कोशिश करें, yoga पिछले पांच हजार सालों से हमारे ग्रंथों में कहीं ना कहीं किसी फॉर्म में विद्यमान था। लेकिन ये थेरेपी का जो कॉन्सेप्ट है बहुत पुराना ना मानते हुए मैं कहूंगा कि इसको पिछले लगभग सौ सालों से तो ये थेरेपी का कॉन्सेप्ट थोड़ा शुरू हुआ और लगभग नाइनटीन थर्टीज नाइनटीन फोर्टीज में पहले रिसर्च आर्टिकल्स पब्लिश हुए थे, जो कि बहुत शुरुआती काम था। और अगर आप कोई भी सर्च इंजन देखेंगे जो कि हमारे रिसर्च पॉइंट ऑफ व्यू से जहां डाटाबेस रहता है, पबमेड में जाएंगे या गूगल स्कॉलर में चेक करेंगे, तो नाइनटीन एटीज़ के बाद से काफी रिसर्च शुरू हुआ और टू थाउजेंड के बाद मेजोरिटी ऑफ रिसर्च वर्क हुआ है। तो पिछले बीस साल में अगर मैं कहूँ लगभग लगभग सभी बीमारियों के लिए कोई ना कोई रिसर्च आर्टिकल आपको मिल जाएंगे। तो ये सोचना कि yoga as a form of therapy कामयाब है या वैज्ञानिक है या लॉजिकल है या नहीं, अब इस विषय में कोई संशय वाली बात नहीं रही है। yoga को हम पूरी तरह से वैज्ञानिक मान सकते हैं। ये एक अलग बात है कि अभी कितना रिसर्च हुआ है किस पर्टिकुलर बीमारी के लिए, वो एक टॉपिक अलग रह जाता है, लेकिन yoga पूरी तरह से वैज्ञानिक माना जा सकता है और इसमें काफी रिसर्च वर्क हो चुका है।
जी बहुत अच्छी बात है। इसका मतलब ये एक डाटा ओरिएंटेड साइंस है और सिर्फ थ्योरेटिकल सिद्धांतों के ऊपर काम नहीं हो रहा है। आज की डेट में हमारे पास डॉक्यूमेंटेड डाटा है हर डिजीज के लिए। वो आपका कहना सही है कि समय के साथ डाटा जब मजबूत होता जाता है तो एक साइंटिफिक क्लैरिटी, जो साइंटिफिक थॉट है, वो और मजबूत होता चला जाता है। डॉक्टर विनोद, मैं आपसे ये पूछना चाहूंगा कि क्या इस योग के विज्ञान को हमारी भारत सरकार, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, इसको सपोर्ट करती है क्या?
अभी अगर हम बात करें yoga या yoga therapy की, तो देखिए yoga गवर्नमेंट के द्वारा पूरी तरह सपोर्टेड है। डब्ल्यू एच ओ ने भी इसको रिकॉग्नाइज किया है और इंटरनेशनल डे ऑफ yoga के बारे में अभी हम सब जानते हैं जो पिछले कुछ वर्षों से मनाया जा रहा है। अगर हम yoga therapy की बात करें तो yoga therapy भी गवर्नमेंट के द्वारा सपोर्टेड है। अगर हम मेन स्ट्रीम इंस्टीट्यूशंस की बात करें, M D N I Y Morarji Desai National Institute of Yoga पिछले काफी सालों से yoga therapy के प्रोग्राम चला रहा है, जो ज्यादा लोगों की नॉलेज में नहीं आ पाते क्योंकि उसका अपनी लिमिटेशंस हैं, लोकल पब्लिक के लिए वो इजीली अवेलेबल रहता है। उसके अलावा जो दूसरी गवर्निंग बॉडीज हैं जैसे सी सी आर वाई एन हुआ, Central Council for Research in Yoga and Naturopathy, जो वहां पर yoga therapy और पर्टिकुलरली रिसर्च के बारे में रुझान है। इसके अलावा आई सी एम आर है, Department of Science and Technology है, जो डिफरेंट yoga के रिसर्च प्रोग्राम्स को स्पॉन्सर करता आ रहा है। तो ये डेफिनेटली गवर्नमेंट के द्वारा सपोर्टेड प्रोग्राम माना जाना चाहिए, उसमें कोई संशय नहीं है। उसके अलावा अभी तो गवर्नमेंट का एक सेपरेट डिपार्टमेंट भी इसके लिए है, आयुष विभाग, जिसके अंदर आयुर्वेदा, yoga और अन्य जो सिस्टम है वो आते हैं। तो मुझे नहीं लगता कि हमें इस बारे में कुछ ज्यादा सोचने जैसी जरूरत है कि यह गवर्नमेंट सपोर्टेड है या नहीं।
जी, ये गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशंस के अलावा क्या कुछ मेन स्ट्रीम प्राइवेट सेक्टर के हॉस्पिटल्स या प्राइवेट सेक्टर की संस्थाएं भी योग थेरेपी से जुड़ी हुई हैं?
हाँ, देखिए आपने जैसा बात किया, अभी मैं ज़्यादातर जो इंस्टीट्यूशंस की बात कर रहा था, मैं ज़्यादातर रिसर्च बॉडीज की बात कर रहा था, ऐसे इंस्टीट्यूशंस जो yoga research, yoga therapy research को प्रमोट करते हैं। लेकिन गवर्नमेंट और प्राइवेट सेक्टर दोनों में ही yoga अभी एज ए थेरेपी पॉपुलर हो रहा है। कुछ एग्जांपल अगर मैं दूं, एम्स दिल्ली, निमहंस बेंगलोर, एम्स ऋषिकेश, ये सारे ऐसे इंस्टीट्यूट हैं, या फिर P G I M, this P G P G I M E R in Pondicherry, ये सारे ऐसे इंस्टीट्यूशंस हैं जहां पर yoga therapy प्रोग्राम्स चलते हैं, पेशेंट पॉपुलेशन को उनसे बेनिफिट मिलता है और साथ में रिसर्च वर्क भी चलता है। इसके अलावा अगर हम प्राइवेट सेक्टर की बात करें, प्राइवेट सेक्टर में पिछले कुछ समय से अगर आप देखें, मैं कुछ मेन स्ट्रीम हॉस्पिटल्स की बात करूं तो नारायण हृदयालय, जिसकी काफी ब्रांचेस हैं पूरे इंडिया में, वहां पर yoga therapy के प्रोग्राम्स चलते रहते हैं। और पिछले चार पांच सालों से आपने कल्ट फिट नाम की ऑर्गेनाइजेशन का नाम सुना होगा, जो कि consultation medical doctors along with many different forms of therapies they have come up. तो yoga की जो थेरेपी फॉर्म है वो प्राइवेट सेक्टर में as well as government sector में दोनों जगह आहिस्ता आहिस्ता प्रमोट हो रही है। लेकिन इसमें कोई संशय नहीं है कि ये चीजें प्रमोट होने में समय लगता है, क्योंकि जब तक आपके पास रिसर्च एविडेंस बेस नहीं होगा तो पॉपुलैरिटी उतनी नहीं आती है। और खासकर एक एक्सपर्ट्स जो होते हैं किसी भी फील्ड में, जो डॉक्टर्स हैं, क्लिनिशियंस हैं, कंसल्टेंट्स हैं, उनका फेथ डेवलप होने के लिए थोड़ा समय लगता है। वो केवल फेथ बेस पे ही किसी भी थेरेपी को आगे नहीं बढ़ाते। तो जैसे जैसे साइंटिफिक एविडेंस बढ़ रहा है तो रेगुलर डिपार्टमेंट्स आ रहे हैं। अभी निमहंस जो कि एक इंस्टीट्यूट ऑफ नेशनल इम्पोर्टेंस है, this is National Institute of Mental Health and Neurosciences, जो कि टॉप मोस्ट इंस्टीट्यूशन है कंट्री में मेंटल हेल्थ एंड न्यूरोसाइंसेस के लिए, वहां पे एक रेगुलर डिपार्टमेंट आयुर्वेदा और yoga का शुरू हुआ है। तो ये ये अभी केवल प्राइवेट सेक्टर में नहीं, गवर्नमेंट सेक्टर में पूरी तरीके से पॉपुलर हो रहा है और मुझे लगता है समय के साथ इसकी डिमांड बढ़ेगी।
जी thank you doctor Vinod, आपने इस सवाल का बड़ा स्पष्ट जवाब दिया। प्राइवेट सेक्टर और गवर्नमेंट सेक्टर दोनों ही मेन स्ट्रीम इंस्टीट्यूशंस ऐसे हैं दोनों ही सेक्टर के अंदर जहां पे yoga therapy डिजीज के ट्रीटमेंट के लिए पॉपुलर हो रहा है। मेरा अगला सवाल हमारे दर्शकों की तरफ से आपसे है कि ऐसी कौन कौन सी डिजीज हैं, किन किन बीमारियों के रोगी हैं जो yoga therapy से बेनिफिट ले सकते हैं?
आ, अच्छा सवाल किया आपने। मैं इस बारे में एक बड़ा सिंपल सा लॉजिक देना चाहूँगा। आप आज के समय में जो भी बीमारियां एकदम आपके माइंड में कॉमन नाम जो भी बीमारियों के आते हैं वो सोचिए और फिर उनका कनेक्शन सोचिए कि क्या लाइफस्टाइल से इनका कनेक्शन है, तो आपको उत्तर मिल जाएगा। तो आजकल जो हम बीमारियां देख रहे हैं, ज़्यादातर बीमारियां ऐसी हैं जो कि जिसमें कुछ ना कुछ हमें लाइफस्टाइल से रिलेटेड मेन इशू रहता है। जैसे अगर हम बात करें जो बहुत कॉमन सी चीज़ें हैं, डायबिटीज़ हुआ, हाइपरटेंशन हुआ, कार्डियक इश्यूज हुए, एलर्जीज हुई, हाइपर हाइपरटेंशन तो हो गया, जैसे बैक पेन हुआ, नेक पेन हुआ, या कैंसर हुआ, या साइकेट्रिक इश्यूज जितने भी होते हैं, एंजाइटी है, डिप्रेशन है, या कोई दूसरा साइकेट्रिक इश्यूज है, तो ये ज़्यादातर बीमारियां जो हैं कहीं ना कहीं हमारे लाइफस्टाइल से एसोसिएटेड हैं और इनका ये लाइफस्टाइल से एसोसिएशन हमें क्लियर हिंट देता है कि हमें कुछ तो चेंज करना है अपने लाइफस्टाइल में, और yoga आपको वही तरीका बता रहा है। और वो आप उसको जब तक थेरेपी की फॉर्म में रखेंगे तो आपको थेरेपेटिक बेनिफिट आएगा, उसको आप अपना लाइफ का हिस्सा बनाएंगे तो आप एक तरह से बीमारियों से छुटकारा पाने वाली सिचुएशन और ओवरऑल हेल्थ इम्प्रूवमेंट के लिए यूटिलाइज कर पाएंगे। तो मेरा मानना है कि ज़्यादातर बीमारियों के लिए हम yoga से बेनिफिट ले सकते हैं। ज़्यादातर हम ऐसा भी सोचते हैं कि जो इन्फेक्शियस डिजीजेस हैं उनमें कुछ रोल नहीं रहता, लेकिन एक बहुत जो कॉमन कनेक्शन हम इन्फेक्शंस का भूल जाते हैं, ज़्यादातर रिसर्च से पाया गया है कि काफ़ी सारे ऐसे इन्फेक्शन हैं जो आप से आपको होने के चांसेस ज़्यादा रहेंगे जब आप स्ट्रेस्ड हैं। तो yoga से जो मन की शांति है, जो कामनेस ऑफ माइंड हम फील कर सकते हैं, उससे एक इनडायरेक्ट बेनिफिट हमको इन्फेक्शियस डिजीजेस या कुछ ऐसे डिजीजेस जो हम डायरेक्टली लाइफस्टाइल से एसोसिएटेड नहीं समझते उसमें भी मिलता है। तो ये एक इनडायरेक्ट बेनिफिट जैसा
Thank you very much doctor Vinod, आपने इस सवाल का बड़ा ही खूबसूरती से जवाब दिया। मेरा ऐसा मानना है और शायद अब मेरे हमारे दर्शक भी इस बात को महसूस कर पा रहे होंगे कि yoga therapy एक साइंटिफिक अप्रोच है जिससे उनको अपनी डिजीज कंडीशन को इंप्रूव करने में बेहतर तरीके से मदद मिलेगी। लेकिन बहुत दफा मैं अपनी क्लिनिकल प्रैक्टिस में देखता हूं कि एक पेशेंट एक पर्टिकुलर सिस्टम ऑफ मेडिसिन से अपना ट्रीटमेंट करा रहा है, वो मॉडर्न कन्वेंशनल साइंस से भी हो सकता है, आयुर्वेदिक थेरेपी से भी हो सकता है, होम्योपैथी से भी हो सकता है। और एक पेशेंट के दिमाग में एक कंफ्यूजन होता है कि मैंने अब योग शुरू कर दिया इसलिए मैंने दवाइयां बंद कर दी, मैं आयुर्वेदिक ट्रीटमेंट ले रहा था, मैंने योग शुरू कर दिया इसलिए मैंने दवाइयां सारी बंद कर दी। थोड़ा इस चीज को क्लैरिफाई करें कि क्या किसी भी मेडिसिनल ट्रीटमेंट के साथ में हमें योग थेरेपी को अडेप्ट करना है या योग इंडिपेंडेंटली भी उन मेडिसिन को एकदम से बंद करके शुरू किया जा सकता है बिना किसी कॉम्प्लिकेशन के।
है। देखिए, मैं इस आपके जो क्वेश्चन है उसको दो पार्ट में डिवाइड करूंगा। पहला तो ये कि yoga को हम किसी दूसरी मेडिसिन के साथ में साथ साइड बाय साइड शुरू कर सकते हैं या नहीं। तो देखिए, हमारा आंसर हमारे क्वेश्चन में ही छुपा है। हमारी प्रॉब्लम लाइफस्टाइल से एसोसिएटेड है, तो ये जो लाइफस्टाइल से एसोसिएटेड प्रॉब्लम है इसके लिए हमें कुछ लाइफस्टाइल में चेंज करना है। जैसे आप मॉर्निंग वॉक के लिए जा सकते हो, आपकी मेडिसिन से उसके ऊपर कोई इफेक्ट नहीं आता, आप एक्सरसाइज कर सकते हो, आप जिम में जा सकते हो, उसी तरीके से yoga भी साथ में लिया जा सकता है। लेकिन जब हम yoga therapy की बात करते हैं तो वहां पे हमें थोड़ा सा अलर्ट होने की जरूरत पड़ेगी, क्योंकि हम yoga को एक पोटेंशियल बेनिफिट, पोटेंशियल टारगेट के लिए यूज कर रहे हैं। सपोज कीजिए कोई पेशेंट है डायबिटीज के साथ, तो हम हमें साथ में उसके डायबिटीज के लिए मॉनिटरिंग की जरूरत होती है। ज्यादातर हम क्या करते हैं, जो आ, अच्छा लाइफस्टाइल चेंज जब हम yoga की वजह से खास करते हैं, खासकर इंडोर सेटिंग में, तो इंडोर सेटिंग में हम दो से तीन दिन के अंदर इंसुलिन की डोज घटाना शुरू कर देते हैं। तो इस तरीके से एक क्लिनिशियन का ऑब्जर्वेशन जरूरी है। तो मैं ये कहना चाहूंगा कि आप yoga को कहीं थेरेपी की फॉर्म में यूज कर रहे हैं तो एक क्लिनिकल गाइडेंस साथ में रखिए। ये आपका जो कंसल्टेंट है वो एलोपैथी सिस्टम से हो सकता है, या आपका डॉक्टर आयुर्वेदा सिस्टम से हो सकता है, या फिर आप, ये कॉन्सेप्ट थोड़ा नया रहेगा क्योंकि yoga फील्ड में डॉक्टर्स बहुत कम हैं। मतलब yoga फील्ड को हम उस तरीके से अभी तक नहीं देखते हैं कि yoga में कोई डॉक्टर्स भी होते हैं। तो अगर आपका ऐसे ही कुछ कॉन्टेक्ट हो सकता है जहां आप yoga के डॉक्टर से इस बारे में गाइडेंस ले सकें तो वो जरूरी रहेगा। कुछ ऐसे सिनेरियो होते हैं जहां पर आप दवाइयां एब्रप्टली भी छोड़ सकते हैं, लेकिन ज्यादातर केसेस में आपको दवाइयां तुरंत अपने आप से बिल्कुल नहीं छोड़ना है, आपको क्लिनिशियन का गाइडेंस लेना है और अकॉर्डिंगली या तो डोज कम करते हुए आहिस्ता आहिस्ता छोड़ना है, या ऐसा हो सकता है कि साइड बाय साइड हमें थोड़ा दवाइयों की आवश्यकता भी पड़े और हमें yoga therapy की भी आवश्यकता पड़े। तो ये जो डिसीजन है हमें बिना नॉलेज के नहीं लेना चाहिए और हमें इसके लिए एक्सपर्ट गाइडेंस में ही आगे चलना चाहिए।
बहुत अच्छा डॉक्टर विनोद, आपने इस बात को क्लैरिफाई किया। ये थोड़ा सा चिंता का विषय भी है कि yoga के फील्ड में डॉक्टर्स की कमी है, लेकिन खुशी की बात यह भी है कि धीरे धीरे इसकी अवेयरनेस बढ़ रही है। आपने खुद आयुर्वेद में ग्रेजुएशन के बाद एम डी yoga में किया, आपने पी एच डी yoga में कंप्लीट किया और उसी फील्ड में अभी आप as a research officer NIMHANS के अंदर काम कर रहे हैं। तो आप जैसे और भी लोग हैं जो इस फील्ड में अपने डॉक्टरेट को और क्लिनिकल एविडेंसेस को मजबूत करने के साथ में लोगों को क्लिनिकल प्रैक्टिसेस की सर्विसेज दे रहे हैं। मैं अपने दर्शकों को एक खुशखबरी भी देना चाहूंगा कि doctor Vinod as a yoga expert, as a clinician हमारे साथ Prakash Nethralaya के साथ ऑन बोर्ड हो रहे हैं और ऑनलाइन कंसल्टेशंस के लिए ये हमारे प्लेटफॉर्म पे अवेलेबल होंगे। जो लोग yoga therapy के लिए सलाह करना चाहते हैं, कंसल्ट करना चाहते हैं, अपने डिजीज प्रॉब्लम को डॉक्टर विनोद से डिस्कस करना चाहते हैं, वो हमारे बॉर्डलाइन नंबर पर एक बार बात करके कंसल्ट कर सकते हैं कि किस तरह से आप उनकी सर्विसेज का फायदा उठा सकते हैं। मैं अपने दर्शकों को एक और खुशखबरी देना चाहूंगा कि आने वाली सत्ताईस सितंबर को संडे का दिन है, सुबह साढ़े नौ बजे डॉक्टर विनोद Prakash Nethralaya के यूट्यूब के हमारे चैनल पर लाइव रहेंगे। आप सभी लोग अपने हेल्थ प्रॉब्लम्स को उनसे डिस्कस कर सकते हैं, आप उनसे अपने सवाल पूछ सकते हैं, वो डायरेक्ट आपके सवालों के जवाब यूट्यूब पे देंगे। तो सत्ताईस सितंबर सुबह साढ़े नौ बजे नोट करके रखें, आप हमारे यूट्यूब चैनल पे आएं, कनेक्ट करें और डॉक्टर विनोद से अपनी हेल्थ प्रॉब्लम्स को डिस्कस करें। डॉक्टर विनोद, आप आज हमारे साथ जुड़े, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you very much.
Thank you.
नमस्कार।